जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जो मैंने कल वीडियो अपलोड किया था हिंदी का, उससे जो है फर्स्ट सिटिंग और सेकेंड सिटिंग में काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे और ग्रुप में जितने यानी हमने इंपॉर्टेंट गेस दिया था सब्जेक्टिव का, वह भी लड़ गया था टोटल ही सब्जेक्टिव। तो आप लोग जो है कल आप लोग का एग्ज़ाम है संस्कृत का, तो इस वीडियो में है Sanskrit most important objective question देखेंगे लोग फुल एक्सप्लेनेशन के साथ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के लिए आप लोग एक वीडियो को या लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में ज़रूरी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। देखिए मंगलम पाठ में कितने मंत्र हैं, तो इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पाँच है, option number B. Next question देखिए, विद्वान किसको त्याग कर आत्म स्वरूप को प्राप्त कर लेते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा यानी नाम और रूप, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कूटनीतिम किसकी रचना है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी दामोदर गुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौमुदी महोत्सव किस शासक काल में प्रचलित था, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गुप्त काल। यहाँ पे थोड़ा भी आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, साठ क्वेश्चन बताएंगे आप लोग को दस मिनट में। वीडियो को पूरा ही देखिएगा आप लोग, लास्ट में जो है कुछ और भी बहुत इंपॉर्टेंट बताएंगे, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर ही देखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के काल में कौन विदेशी यात्री पाटलिपुत्र आया था, तो राइट आंसर हो जाएगा मेगास्थनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैथिली कवि विद्यापति द्वारा वर्चित आलस्य कथा किस ग्रंथ से संकलित है, तो राइट आंसर हो जाएगा पुरुष परीक्षा। अगला क्वेश्चन देखिए, दानी वीरेश्वर ने किसके लिए दानशिला का निर्माण किया था, तो राइट आंसर हो जाएगा आलसियों के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, सर्व शुक्ला सरस्वती किसे कहा गया, राइट आंसर हो जाएगा दांडी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वरदामिका परिणय किसकी रचना है, यानी किसकी रचना है दोस्तों, तो तिरुलांबा, ऑप्शन नंबर इसका सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जगत गौरव किस देश को कहा गया है, तो राइट आंसर हो जाएगा भारत को जगत गौरव देश कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संस्कारों की कुल संख्या कितनी है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सोलह है। अगला क्वेश्चन देखिए, पुंसवन संस्कार कब होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा जन्म से पूर्व। बारह का right answer option number B हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, गृहस्थ जीवन के संस्कार का नाम क्या है, तो राइट आंसर हो जाएगा विवाह, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्रोध का नाश किससे होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा क्षमा से। अगला क्वेश्चन को देखते हैं, काम क्रोध और लोभ के द्वार किसकी प्राप्ति निश्चित है दोस्तों, तो राइट आंसर हो जाएगा नरक, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किसकी रक्षा विशेष रूप से करनी चाहिए, तो राइट आंसर हो जाएगा स्त्रियों की।
अगला क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए, विद्या किसकी सुरक्षित निधि नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा उन्नत वंश की, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, छात्रों का तप क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाता है यहाँ पे अध्ययन, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किसके कार्य सफल होते हैं? किसके कार्य सफल होते हैं? तो उद्योगियों के कार्य जो है, उद्योगी जो पुरुष होते हैं उनके कार्य जो हैं वह सफल होते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद के यानी गुरु कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा Swami Virajanand, Virajanand option number D हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा स्वामी दयानंद। अगला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे थोड़ा फ्रेश नहीं आ रहा है, उर्द वहावह किसे कहा गया है? तो ऋषियों को कहा गया है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, व्याघ्र पथिक कथा किस ग्रंथ से उद्दंत है यानी लिया गया है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा हितोपदेश, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कवच और कुंडल जन्म से ही प्राप्त थे। कवक और यानी कवच और कुंडल जन्म से ही प्राप्त थे किसको? तो कर्ण को प्राप्त थे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन को देखिए, राज संपत्ति यानी किस यानी किसके समान चंपाल होती है? राज संपत्ति किसके समान चंप चंपला सॉरी चंपला होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा 25 का बिल्कुल ही ऑप्शन ए, सांप के जीभ, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अंगराज कर्ण के सारथी का नाम क्या था? तो right answer option number B हो जाएगा शल्यराज। अगला क्वेश्चन देखिए, किसकी उपेक्षा नहीं करनी चाहिए दोस्तों? तो चलिए इसका आंसर आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखिए फटाफट, एक क्वेश्चन ये आपके लिए है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अवैर दया और मित्र भाव से किसकी स्थापना होती है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा शांति, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे है नित्य शास्त्र किसे कहा गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा वैदिक शास्त्र, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए, अष्ट अध्यायी के लेखक कौन है, रचयिता कौन है? तो पाणिनि, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तत्लीन का संधि विच्छेद हो क्या हो जाएगा? तो तत् जोड़ लीन, ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सदा जोड़ एव, सदा धन जो एव है का संधि क्या हो जाएगा? तो सदैव हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे उपेंद्र में कौन सी संधि है? उपेंद्र में कौन सी संधि है? तो गुण संधि है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यहाँ पे नेक्स्ट को है पर्थो प्रथमो अध्याय किस संधि का उदाहरण है? चौंतीस का राइट आंसर आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए। यह क्वेश्चन भी आपके लिए है दोस्तों, दो तीन क्वेश्चन आपके लिए दे देते हैं, आप लोग कमेंट करके बताइए जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अनुरथम का विग्रह क्या होगा? पैंतीस का जवाब दीजिए, पैंतीस का। चलिए इसका भी जवाब जो है आप लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट दीजिए, कुछ क्वेश्चन आपके लिए भी होना चाहिए, आपका एग्जाम है इसलिए, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे देखिए, विद्याएँ प्लस आलस्य का समस्त पद क्या हो जाएगा? तो विद्यालय, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन को देखिए, चंद्रमुख किस संधि का यानी समास है, सॉरी चंद्रमुख किस संधि का, सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे चंद्रमुख किस समास का उदाहरण है? तो कर्मधारय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सत सप्तशती में कौन सा यानी समास है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा द्विगु समास है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, नमः योगे चतुर्थी सूत्र का उदाहरण है, तो उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल ही राइट है। अगला क्वेश्चन देखिए, स्पृह धातु के योग में किस विभक्ति का प्रयोग हुआ है? स्पृह धातु के योग में किस विभक्ति का प्रयोग हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा चतुर्थी, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन को देखिए, वृक्षीय अध एक पथिक आसित, यह रेखांकित पद में जो है कौन सी विभक्ति है? तो राइट आंसर इकतालीस का बी ऑप्शन सही है, षष्ठी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कारण बोधक शब्दों में किस विभक्ति का प्रयोग होता है? तो बयालीस का right answer option number A हो जाएगा, तृतीया। अगला क्वेश्चन देखिए, परिसर शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा परि। अगला क्वेश्चन को देखिए, चलिए इस यह जो पद में किस धातु का प्रयोग हुआ है? तो ब्रू का यानी जो है प्रयोग हुआ है। अगला क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे सिड धातु का लिट सॉरी लट लकार में प्रथम पुरुष एक वचन का रूप क्या होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा पैंतालीस का दोस्तों बी ऑप्शन सही है, सेते, ऑप्शन नंबर इसका बी ऑप्शन राइट है। देखिए द्वेष शब्द का सप्तमी एक वचन का रूप क्या हो जाएगा? तो विद्वान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिए, श्रीमती शब्द किस मूल शब्द का रूप है? तो राइट आंसर हो जाएगा सैंतालीस का। चलिए बताइए जल्दी से, इसका भी कमेंट में जल्दी फटाफट बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, कवो शब्द का विभक्ति क्या हो जाएगा? तो अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा सप्तमी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे है क्री प्लस तवत में कौन सा शब्द बनेगा? या दोनों शब्द को जोड़ेंगे तो क्या शब्द बन जाएगा दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका जवाब आपको देखना है। इस क्वेश्चन का जवाब जो है पचास का जवाब जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए फटाफट।
चलिए पचास और इक्यावन सवाल आपके लिए रखते हैं, इसका भी जो है आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए। दो क्वेश्चन ये आपके लिए है, फटाफट कमेंट करके बताइए। चलिए बावन का बताना है, लघुता पद में किस तद्धित प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो बावन का राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कृष्णा यानी धन टाप से कौन सा शब्द बनेगा? तो यहाँ पे कृष्णा ही बनेगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। भवती में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? तो चौवन का राइट आंसर हो जाएगा डीप प्रत्यय है, ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। कोकिला में कौन सा प्रत्यय है दोस्तों? कोकिला में जो है टाप प्रत्यय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो, सॉरी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यहाँ पे ए ऑप्शन सही है, यानी कोकिला में टाप प्रत्यय हो जाएगा। यहाँ पे छप्पन नंबर है, पाठक पद यानी पाठक पद का प्रकृति परिचय क्या हो जाएगा? तो छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा पट जोड़ अक, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखिए, दक्षियति किस धातु का यानी रूप है? तो संतावन का राइट आंसर हो जाएगा दा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एतद सर्वनाम, एतद सर्वनाम शब्द का तृतीय एक वचन क्या हो जाएगा? तो अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला नंबर देखिए यहाँ पे उनसठ नंबर, समजोर सम धन हारह का संधि क्या हो जाएगा? जल्दी बताइए, यहाँ पे बी ऑप्शन सही है, समहार हो जाएगा। आज का अंतिम क्वेश्चन है, यहाँ पे एक आपको वाक्य दिया गया है, यहाँ पे क्रूस सम का जो है यानी यह तृतीय विभक्ति में कौन सा सूत्र होगा? तो right answer option number B हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए अभी हम लोग साठ ऑब्जेक्टिव देख लिए यानी संस्कृत का। अगर आपको और भी वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए। चार पांच क्वेश्चन आपको दिए हैं, पांच क्वेश्चन आपको दिए हैं, आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए, देखते हैं सबसे पहले आंसर किसका आता है।